त्रिभुज एबीसी और त्रिभुज PQR ये दोनों क्या है? समरूप है। इस चिन्ह को समरूप बोलते हैं। अब जब समरूप त्रिभुज दिया हुआ है, कहता है कि इस त्रिभुज का कोण ए बराबर सैंतालीस डिग्री, कोण ए बराबर सैंतालीस डिग्री और इस त्रिभुज का कोण क्यू बराबर तिहत्तर डिग्री। एक बात, समरूप त्रिभुज में हम लोग जानते हैं कि संगत जो कोण होते हैं वो क्या होते हैं? आपस में बराबर होते हैं। मतलब ये कोण ए, इस त्रिभुज का कोण ए और इस त्रिभुज का कोण पी आपस में क्या होगा? बराबर होगा। कोण ए बराबर कोण पी होगा। क्लियर? और इस त्रिभुज का कोण बी और इस त्रिभुज का कोण क्यू, यानी कोण बी और कोण क्यू आपस में क्या होगा? बराबर होगा। पुनः हम देखेंगे कोण सी और कोण आर भी बराबर होगा। कोण सी बराबर कोण आर भी आपस में बराबर होगा। समरूप त्रिभुज का ये गुण होता है, है ना। अब अगर हम आगे देखेंगे कि कोण ए हम लोग का दिया हुआ है सैंतालीस डिग्री, कोण ए सैंतालीस डिग्री मतलब कोण पी भी हमारा सैंतालीस डिग्री हो गया, नहीं? राइट। आ, पुनः अगर हम देखेंगे यहाँ कोण क्यू दिया हुआ है तो कोण क्यू बराबर तिहत्तर डिग्री हो गया, यानी कि कोण बी भी तिहत्तर डिग्री हो गया। और हम जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोण को अगर जोड़ेंगे तो कितना डिग्री होता है? 180 डिग्री होता है। त्रिभुज के तीनों कोण को जोड़ेंगे तो 180 डिग्री होता है। अब अगर हम इस त्रिभुज की बात करेंगे, त्रिभुज एबीसी की बात करेंगे, तो इनमें से हमें कोण ए का भी मान पता पता है, कोण बी का भी मान पता है, तो कोण सी का मान निकाल न लेंगे। 180 में से इसको क्या करेंगे? घटा देंगे। ये कितना हो गया? तिहत्तर और सैतालीस को जोड़ेंगे तो सात तीन दस और सात चार ग्यारह और एक बारह, एक सौ बीस डिग्री हो गया। 120 डिग्री कोण ए और कोण बी को जोड़ने से हुआ, तो कोण सी कितना हो गया? 60 डिग्री। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तीनों कोण को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा? 180 डिग्री होता है। और दो कोण को मिलाकर के 120 डिग्री हो गया तो तीसरा कोण क्या हो जाएगा? 60 डिग्री। 60 डिग्री और 120 डिग्री कितना हो गया? 180 डिग्री हो गया। क्लियर? ये ऐसा है, देखो बाबू, ए बी सी दूसरा त्रिभुज है पी क्यू आर, और ये कह रहा है कि ये दोनों ही त्रिभुज जो है वो समरूप है। क्लियर? और फिर कह रहा है कि ये जो कोण ए है ये सैंतालीस डिग्री है और इस त्रिभुज का कोण क्यू जो है तिहत्तर डिग्री है। ठीक है, चूंकि ये दोनों समरूप त्रिभुज है तो ये कोण ए और ये कोण पी ये दोनों बराबर होगा, ये सैंतालीस डिग्री तो ये भी सैंतालीस डिग्री। पुनः हम देखेंगे ये बी और ये क्यू दोनों आपस में बराबर होगा, मतलब ये तिहत्तर डिग्री दिया हुआ है तो ये भी क्या हो जाएगा, तिहत्तर डिग्री। अब हमें निकालना था कोण सी, ये सैंतालीस और तिहत्तर एक सौ बीस हो गया, तो ये कोण सी क्या हो गया, साठ डिग्री। मतलब ये कोण आर भी पूछता तो हम इसको बता देते, खैर हमें ये नहीं पूछा है। क्लियर? चलो।